सुप्रभात बेटा, मैं प्रवीण मिश्रा आप लोगों को साखी हिंदी काव्य का पहला पाठ पढ़ाऊंगा, जिसमें मैं दो दो दोहे करके आप लोगों को बताऊंगा। हाँ, इसका जीवन परिचय और गद्य साहित्य का इतिहास मैं पीडीएफ के रूप में भेज चुका हूँ। अब आप साखी का जो है पहला दोहा देखिएगा। सतगुरु हमसु रीझ कर, सतगुरु माने हमारे सच्चे गुरु, सु मीन्स रीझ माने रीझ कर प्रसन्न होकर के, एक मीन्स एक, कहया मीन्स कहा, प्रसंग माने बात, वर्षा माने वर्षा, बादल किस प्रेम का, भीज गया समय। अर्थात कवि कबीर दास जी कहते हैं कि हमारे सच्चे गुरु हमसे प्रसन्न होकर एक ज्ञान की बातें कही और ऐसी ज्ञान की बातें कही कि हमारे अंदर की सारी अज्ञानता दूर हो गई। जिस प्रकार बादल के बरसने से शरीर का पूरा अंग भीग जाता है, ठीक उसी प्रकार गुरु के बादल रूपी प्रेम के ज्ञान से हमारा शरीर भी भीग जाता है। अर्थात कवि के कहने का आशय यह है कि यह एक सतगुरु के उपदेश से ही हृदय में ईश्वर के प्रति प्रेम उत्पन्न होता है और उसी से मन को शांति मिलती है। इस प्रकार जीवन में गुरु का अधिक महत्व है। ठीक है बेटा, पहले दोहे का अर्थ है। अब दूसरे दोहे का अर्थ आप देखिएगा। राम नाम के पटतरे, पटतरे मीन्स बदले में। यहाँ जो है कवि कबीर दास का कहना है कि गुरु ने जो मुझे राम का नाम दिया है उसके बदले में उन्हें देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो फिर क्या ले गुरु संतोष ये, मैं गुरु को क्या दे करके संतोष कराऊं। हौस रही मन माहि, यही अभिलाषा मेरे मन में, हौस मीन्स अभिलाषा, यही अभिलाषा मेरे मन के अंदर गूंज रही है। ठीक है, पूरा अर्थ देखेंगे फिर से एक बार। कवि कबीर दास का कहना है कि गुरु ने मुझे राम का नाम दिया और उसके बदले में संसार में उन्हें देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है। ठीक है, फिर गुरु को मैं क्या दे के संतुष्ट करूं? कुछ देने की इच्छा भी होती है तो वह इच्छा हमारे मन के अंदर ही रह जाती है। गुरु ने मुझे वो राम का नाम दिया, ठीक है, उस राम नाम के बदले में, उस ज्ञान के बदले में मैं उन्हें कोई दक्षिणा देने में सक्षम नहीं हूँ। ठीक है, तो ये दो दोहा है, दो दो दोहे आप जो है देखते रहिएगा और दो दोहे का अर्थ समझते रहिएगा, फिर आगे चल के हम दो दो दोहे करके पढ़ाएंगे। ठीक।